नमस्कार दोस्तों, मैं भूपत सिंह राठौर स्वागत करता हूं आप लोगों का Allexamplace के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज जो हम टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं आज से, वो है मध्य प्रदेश का इतिहास, ठीक है ना। क्योंकि बहुत सारे बच्चों की डिमांड भी थी कि सर मध्य प्रदेश का इतिहास आप नहीं पढ़ा रहे हैं, तो मैंने पहले ही बोल दिया था कि सबसे पहले हम ज्योग्राफी देखेंगे, ज्योग्राफी के बाद इकोनॉमी वाला पोर्शन देखेंगे, ठीक है ना। और इन पोर्शंस के बाद जैसे अपना जनजाति वाला हो गया, सभी के बाद हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। आज कौन से स्टार्ट कर रहे हैं? मध्य प्रदेश का इतिहास महत्वपूर्ण है, प्री के साथ साथ में मेंस के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और फॉरेस्ट्री वालों के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक रहेगा। यहाँ से प्रश्न आते ही आते हैं, ठीक है ना। तो इस टॉपिक को भी हम जैसे सभी टॉपिक्स हमने पढ़े हैं बिल्कुल धैर्य के साथ में और पूरे की पूरी डिटेल के साथ में हम इनका अध्ययन करेंगे। फालतू की चीज़ें बिल्कुल नहीं देखेंगे, काम काम की सभी चीज़ों को देखेंगे और साथ में इस तरीके से देखेंगे कि चीज़ें हमें याद हो जाएं सिस्टमेटिक तरीके से, ठीक है ना। और इतिहास एक ऐसा टॉपिक है कि बहुत सारे बच्चों को इतिहास में प्रॉब्लम्स आती हैं याद करने में, या तो उनको स्टोरी नहीं बन पाती है, तो फैक्ट याद करने में समस्या होती है। तो इसलिए हम इस तरीके से स्टडी करेंगे कि भाई बहुत ज़्यादा तो आपके ऊपर जो है मानसिक दबाव ना बने, बल्कि ईजिली आपको चीज़ें याद हो जाएं, ठीक। तो चलो बिल्कुल चलते हैं। <clears throat> सबसे पहले तो जब भी आप लेक्चर देखो तो स्किप मत किया करो, स्किप करने से कुछ कॉन्सेप्ट जो है आप भूल सकते हो, ठीक है ना। बड़े धैर्य के साथ देखा करो, क्योंकि आप जिस फील्ड में तैयारी कर रहे हो, बहुत बड़े एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हो, तो उसके लिए धैर्य होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। सभी चीज़ें एक तरफ है सिलेक्शन के लिए और एक धैर्य अकेला एक तरफ है, ठीक है ना। तो बड़े आराम से और बड़ी धीरे से एक एक पॉइंट को देखते हुए चलेंगे और आप लोग भी देखते हुए चलेंगे, तभी आपको चीजें याद होंगी और नोट डाउन भी आप लोग करते जाएंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं भाई कि इतिहास क्या होता है, ठीक है। आप लोगों ने पहले भी पढ़ रखा होगा, क्योंकि भारतीय इतिहास भी आप लोग पढ़ रहे होंगे, <clears throat> पहले भी आप लोग पढ़ चुके होंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं इतिहास में, ये मान के चलता हूं कि आप लोगों ने नहीं पढ़ा है। तो इतिहास क्या है भाई? तो ज्ञात समय या जो पुराना समय है या जो बीता हुआ समय है, ठीक है ना, उसका जो अध्ययन हम करते हैं उसको क्या बोलते हैं? इतिहास बोलते हैं। समझ में आया? सीधी सी बात है, इतिहास क्या है? जो समय बीत गया है, जब उसी के बारे में हम अध्ययन करते हैं तो उसी को हम क्या बोलते हैं? इतिहास बोलते हैं। ठीक है भाई, ये भी ठीक है। अब बात करें इतिहास की कि इतिहास के अंतर्गत क्या क्या होता है। <clears throat> तो देखो, इतिहास के अंतर्गत जिस विषय का अध्ययन करना है, अब आप लोग बोलोगे कि भाई इतिहास भी तो, इतिहास ही तो एक विषय है, तो यहाँ पर यह शब्द कहाँ से आया? तो मैं आपको बता दूं कि एक बात याद रखना, जो इतिहास है, ठीक है ना, मेरे हिसाब से वो क्या है, एक अधूरा शब्द है। कैसा है? अधूरा शब्द है भाई। अधूरा ऐसा कि इतिहास तो बहुत सारी चीजों का हो सकता है। मेरे हाथ में एक पेन है, इसका भी अपना इतिहास है। आप लोग हैं, आपका भी कोई ना कोई इतिहास है, आपके परिवार का कोई इतिहास रहा होगा, आपके जो डिवाइस आप इस्तेमाल कर रहे हो उसका भी एक इतिहास बन चुका है, ठीक है। तो जिस चीज का समय बीत जाता है वही तो इतिहास बन जाता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें इतिहास के अध्ययन की, तो हाँ भाई इतिहास कर रहे हैं, लेकिन किस चीज का, इसके बारे में भी हमें पढ़ना जरूरी होगा। <clears throat> तो याद रखना कि जो हम इतिहास पढ़ रहे हैं वो इतिहास किसका पढ़ रहे हैं, तो भाई ज्यादातर हम भारतीय इतिहास पढ़ते हैं, ठीक है ना, या फिर अभी फिलहाल में हम जो है मध्य प्रदेश का इतिहास पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो याद रखना कि इसके आगे आप लोग क्या लगा देंगे कि भारतीय इतिहास या मध्य प्रदेश के इतिहास। लेकिन भारतीय इतिहास मध्य प्रदेश का इतिहास क्या, अगर आप बोलोगे कि भारत का इतिहास हम पढ़ रहे हैं तो बात तो फिर ज्योग्राफी पर भी आ जाएगी, क्योंकि ज्योग्राफिकल जो कंडीशन रही है वो भी तो भारतीय इतिहास बन चुकी है ना, कि भाई कैसे कैसे जो है पेंजिया टूटा, पेंजिया से फिर भारत अफ्रीका का भाग था, प्रायद्वीपीय भारत, फिर वो जाकर एशियन प्लेट से टकराया, तो ये भी तो एक इतिहास हो गया, भले ही ज्योग्राफी का पार्ट है। तो यहाँ पर आप अपन एक मान के चलते हैं कि हम लोग मानव से संबंधित इतिहास का ही अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है ना। किसका करते हैं, मानव से संबंधित इतिहास का अध्ययन करते हैं। तो इसको हम क्या बोलेंगे भाई, <clears throat> भारतीय मानवीय इतिहास। अब ये एड्रेस पूरा हो गया है कि जो इतिहास आप लोग पढ़ रहे हैं वो इतिहास किससे संबंधित है, भारत से संबंधित है और भारत के मानवों से संबंधित है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, भारतीय मानवीय इतिहास कहेंगे। तो ये एक पूरा का पूरा शब्द जो है पूर्ण हो जाता है, ठीक है ना। इसी प्रकार हम लोग जो मध्य प्रदेश का इतिहास पढ़ेंगे तो वो क्या बन जाएगा, मध्य प्रदेश का मानवीय इतिहास, क्योंकि और कुछ तो हमें पढ़ना नहीं है, मानवीय इतिहास के बारे में पढ़ना है। अब इतिहास में मैं बात करूं तो भाई जिस विषय का जो अध्ययन करना है उस विषय से संबंधित अब तक जो घटनाएं घटित हुई हैं वो घटनाएं, इतिहास कैसे बनता है, तो याद रखना कि जिस विषय के संबंध में आप इतिहास पढ़ रहे हो, जैसे मध्य प्रदेश का मानवीय इतिहास अपन पढ़ेंगे तो मध्य प्रदेश के जो मानवीय इतिहास से संबंधित जो घटनाएं घटी हैं <clears throat> या मानवों से संबंधित जो घटनाएं घटी हैं वो <clears throat> और साथ में अवधारणाएं क्या होती हैं, <clears throat> अवधारणाएं। जैसे कि अगर मैं बात करूं उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद की ज्यादातर जो ऐतिहासिक चीजें हम पढ़ते हैं लगभग हम मान के चलते हैं कि बात सही है, लेकिन अगर हम प्राचीन इतिहास की बात करें, उदाहरण के लिए मैं बात करूं हड़प्पा की, आप हड़प्पा सभ्यता के संबंध में अगर इतिहास पढ़ते हैं तो क्या कोई गारंटी से बात बोल सकता है कि जो भी आप पढ़ रहे हो, जो भी चीजें आप समझ रहे हो वो बिल्कुल भाई सही है, ठीक है ना। या हम बात करें भाई हल्दी घाटी के युद्ध की, ठीक है ना, या कोई भी युद्ध जो पुराने समय में या मध्य समय में जो घट चुका है उस युद्ध की, तो उसमें जो भी आप पढ़ते हैं कि हल्दी घाटी का युद्ध हुआ और उसका परिणाम ये रहा, तो क्या वो वाकई में सही है? दूसरी बात, उसकी जो गणना की जाती है कि इतने लोग मारे गए, इतने लोग घायल हुए, इस वीर ने ये कहानी की, इस वीर ने वो किया, ठीक है ना, इस घोड़े ने ऐसा कमाल दिखाया, क्या वाकई में सही है ये, या जैसा बोला जा रहा है क्या वाकई में वैसा है? तो इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। इसको बोलते हैं अवधारणाएं, कि मान लिया जाता है कि भाई ऐसा ऐसा ही हुआ होगा, ठीक है ना। <clears throat> ये मान लेते हैं कि हड़प्पा सभ्यता में जैसे मान लेते हैं कि भाई एक व्यापारिक सभ्यता थी रही होगी, उसमें ऐसा ऐसी चीजें रही होंगी, इतना बड़ा स्नानागार मिला है तो यहाँ पर धार्मिक अनुष्ठान किए जाते होंगे। ये क्या है अवधारणा, इनकी कोई प्रूफ नहीं है, क्योंकि उस समय के लिपि को भी नहीं पढ़ पाए हैं, जिससे कि अंदाजा लगा सकें कि भाई वहां पर वाकई में धार्मिक अनुष्ठान किए जाते थे या अनुष्ठान से संबंधित व्यक्ति वहां पर स्नान करते थे, ठीक है ना। <clears throat> तो जो भी बातें हैं उनमें हमने क्या, जो साक्ष्य मिले हैं उन साक्ष्यों के साथ में कुछ अवधारणाएं हमने जो है जोड़ दी हैं, तभी जाकर पूरा इतिहास बन पाता है। क्योंकि केवल साक्ष्यों का अगर आप अध्ययन करोगे तो पूरे के पूरे इतिहास को समझ नहीं पाओगे, ठीक है। जैसा भीमबेटका के आप जब चित्र देखते हैं तो उनको देखकर हम एक ऐतिहासिक अंदाजा लगाने बैठ जाते हैं कि ऐसा ऐसा हुआ होगा, यही सब क्या है, अवधारणाएं हैं, ठीक है ना। तो जब इतिहास का अध्ययन करते हैं तो जो विगत घटनाएं घटी हैं वो घटनाएं और साथ में क्या जोड़ दी जाती हैं, अवधारणाएं, तभी जाकर इतिहास का अध्ययन किया जाता है, <coughs> ठीक है ना। और जो भाग हम लेकर आए हैं इस भाग में क्या पढ़ेंगे, तो मध्य प्रदेश से संबंधित जो मानवीय इतिहास है हम उसका अध्ययन करने वाले हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि आज का जो लेक्चर होगा इस लेक्चर में मध्य प्रदेश के इतिहास को हम ज्यादा नहीं छेड़ने वाले हैं, बल्कि जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पार्ट है इतिहास को पढ़ने के संबंध में, जो मेन मेन चीजें देखी जाती हैं इतिहास पढ़ने से पहले कुछ चीजों को देखा जाता है, वो सभी चीजों को आज हम यहाँ पर देख लेंगे। जैसे कि डिवाइडेशन क्या है उनका, ठीक है ना, <clears throat> कौन कौन से साक्ष्यों के आधार पर इतिहास का अध्ययन किया जाता है, कैसे उसमें अवधारणाएं जोड़ी जाती हैं, ये सभी बेसिक बेसिक चीजें हम देखेंगे। उन्हीं बेसिक चीजों में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं जो सीधे सीधे आपसे पूछ लिए जाते हैं, उन फैक्ट्स को भी हम साथ में देख लेंगे। उसके बाद फिर अगली क्लासेस हम स्टार्ट करेंगे मध्य प्रदेश के इतिहास के संबंध में पूरी पूरी डिटेल के साथ जानकारी, ठीक है ना, पूरी जानकारी। चलिए अब सबसे पहले बात करते हैं भाई इतिहास की परिभाषा समझ में आ गई। तो इतिहास की परिभाषा में हमने क्या बोला, जो विगत समय बीत गया उसका जो अध्ययन करना है और साथ में उसमें जो अवधारणा जोड़ दी है उन सभी चीजों को हम क्या बोलते हैं, इतिहास बोलते हैं। अब बात करते हैं इतिहास जानने के स्रोत क्या हैं। स्रोत क्या रहेंगे कि भाई <clears throat> किन चीजों के से ये मान लिया जाता है कि ऐसा ही हुआ होगा या साक्ष्य किस प्रकार से मिलते हैं। तो याद रखना कि दो प्रकार के स्रोत होते हैं, एक होते हैं पुरातात्विक स्रोत और एक होते हैं साहित्यिक स्रोत, ठीक है। पुरातात्विक स्रोतों की बात करूं तो <clears throat> ये क्या होते हैं, <clears throat> प्राचीन समय में जिस समय का हम अध्ययन कर रहे होते हैं उस समय में जो जो चीजें उस समय के संबंध में हमको मिलती हैं, उदाहरण के लिए भाई टूटे फूटे जो है मग्गे मिल गए, टूटे फूटे बर्तन भाड़े मिल गए, टूटे फूटे घर मिल गए, कुछ गहने मिल गए, ठीक है, कुछ हथियार मिल गए, कुछ सिक्के मिल गए हैं। तो इन सभी चीजों का अध्ययन करके उस समय का अंदाजा लगाते हैं और उसमें कुछ अपनी अवधारणाएं जोड़ देते हैं और फिर मान लेते हैं कि ऐसे ऐसा रहा होगा, ठीक है। दूसरा तरीका होता है साहित्यिक स्रोत। साहित्य का मतलब क्या होता है कि वो समय जब साहित्य लिखने लगे थे या फिर यूं कहें कि लिपि बन चुकी थी, लिपि पढ़ने भी लगे थे लोग, लिपि लिखने भी लगे थे, तो उसी समय साहित्य लिखना भी प्रारंभ कर दिया और उन साहित्यों को हमने पढ़ना चाहा और जब हमने पढ़ना चाहा तो उनको पढ़ लिया और पढ़ने के बाद जो जानकारी मिली वो क्या कहलाते हैं, साहित्यिक स्रोत जानकारी कहलाती है कि भैया इन साहित्यों में ऐसा ऐसा लिखा हुआ है, जैसे कि अर्थशास्त्र में ऐसा ऐसा लिखा है तो उससे अंदाजा लगा लिया कि मौर्य काल का इतिहास इस प्रकार से रहा होगा, ठीक है।
पुरातात्विक स्रोत के अंतर्गत क्या, अब ये बता दूं कि पुरातात्विक जो स्रोत हैं भाई ये क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो भी अब प्राचीन इतिहास जब आप पढ़ते हो, ठीक है ना, प्रागैतिहासिक काल से लेकर आग ऐतिहासिक काल तक का जो समय आप पढ़ते हो, तो उस पूरे समय के लिए आप निर्भर किस पर हो, पुरातात्विक स्रोतों पर। क्यों? <coughs> क्योंकि उस समय के बाद, क्योंकि उस समय तक प्रागैतिहासिक काल हो, आग ऐतिहासिक काल हो, इस पूरे समय में क्या था भैया, लिपि का निर्माण नहीं हो पाया था, या आग ऐतिहासिक काल में लिपि का निर्माण तो हुआ लेकिन वो लिपि हम आज तक पढ़ नहीं पाए हैं, ठीक है ना। तो हम फिर <coughs> साहित्य की बात करें तो आग ऐतिहासिक काल के बाद जिस लिपि को हमने पढ़ना चालू कर दिया तो उस समय पर फिर हम किस पर, साहित्यिक स्रोतों पर भी निर्भर हो गए, ठीक है। पुरातात्विक स्रोतों में क्या क्या आता है भाई, तो पुरातात्विक स्रोतों में आता है आपके जो है अभिलेख आते हैं, उस समय पर जो अभिलेख बनाए गए थे, ठीक है। इसके अलावा आपके सिक्के आते हैं, पुराने जो स्मारक होते हैं यानी कि घर हो गए या फिर महल हो गए, ये आ जाते हैं। इसके अलावा चित्रकलाएं आ जाती हैं, यानी कि जो चित्र वगैरह होते हैं, फोटो होते हैं। मूर्ति कला आ जाती है, यानी कि प्राचीन समय में जो मिली हुई मूर्तियां होती हैं उनसे भी अंदाजा लगाते हैं। मृदभांड आते हैं। इसके अलावा आप मन के देख सकते हो, ठीक है ना, यानी कि जो गहने वगैरह में जो पहनते हैं, मोती वगैरह जो इस्तेमाल करते थे, ये सभी चीजें किससे संबंध रखती हैं आपके पुरातात्विक साक्ष्यों से, ठीक है। अब बात करें भाई साहित्यिक स्रोतों की बात करें तो इतिहास जानने के लिए साहित्यिक स्रोत दो प्रकार के होते हैं हमारे पास, एक होते हैं देसी और एक होते हैं आपके पास विदेशी, ठीक है ना। यानी कि जो किताबें हैं जिनके अध्ययन से, जो साहित्य हमें पुराने मिले हैं, जिनके अध्ययन से हम इतिहास का अंदाजा लगाते हैं, आकलन करते हैं, वो कैसे होते हैं, एक तो देसी होते हैं और एक भाई विदेशी। विदेशी का क्या मतलब है कि प्राचीन समय में भी जो भारतीय सभ्यता थी या भारत जो था, भारत के जो लोग थे, उनका संबंध विदेशों से रहा है, ठीक है, आपके पड़ोसी देशों से रहा है। और जब वहां के लोग यहाँ आते थे, यहाँ के लोग वहां व्यापार करने जाते थे या युद्ध करने जाते थे, तो उस समय जो विदेशी लोग थे वो भी अपने वृत्तांत लिखते थे, अपने यहाँ पर किताबें लिखते थे और उन्हीं वृत्तांतों में भारत के संबंध में भी वो जानकारी बटोर लेते थे। और वही जानकारी आपने क्या किया, उन विदेशी स्रोतों से आप लेके आए, आपने वो किताबें हैं उनको अध्ययन किया और उससे ये अंदाजा लगाया कि उस समय पर भारत की स्थिति भी क्या रहती थी और हमारे यहाँ के जो देशी स्रोत हैं उनसे भी उनको मैच कर लिया जाता था। तो कुल मिला के दो प्रकार के साहित्यिक स्रोत होते हैं जिन पर हम निर्भर रहते हैं, एक होते हैं देसी और दूसरे होते हैं विदेशी। अब विदेशी में जैसे भाई आपके यूनानी हो गए, चीनी हो गए, अरबी हो गए, ठीक है ना, इनकी बात करें। अब जैसे यूनानी की बात करें <clears throat> तो आपको जो मौर्य साम्राज्य की हम बात करते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य की जब हम बात करते हैं, ठीक है ना, तो उसके बारे में आपको जानकारी कहां पर मिलती है, एक मेगास्थनीज की किताब है इंडिका। किसकी है? मेगास्थनीज की इंडिका।
ठीक है ना। ये MPPSC में पूछा भी जा चुका है कि इंडिका निम्न में से किस राइटर के द्वारा लिखी गई, किस व्यक्ति के द्वारा लिखी गई। तो याद रखना किसके द्वारा लिखी गई थी, मेगास्थनीज के द्वारा लिखी गई थी। भाई कहाँ का था ये, यूनानी व्यक्ति था। जब युद्ध हुआ था चंद्रगुप्त मौर्य का, जब इतिहास में आएंगे तो इसको भी डिटेल में समझेंगे। तो उस समय पर क्या था, ये भाई राजदूत था जो कि कहाँ पर आ गया था, आपके मौर्य के पास जो है चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहने लगा था, ठीक है ना। और इन्होंने फिर क्या किया था, अपना वृत्तांत लिखा जिसका नाम रखा इंडिका। और इस इंडिका से चंद्रगुप्त मौर्य के शासन की बहुत सारी आपको जानकारी देखने को मिल जाती है, ठीक है। इसके अलावा चीनी की याद करें तो आपको पता ही होगा कि भाई दो चीनी यात्री भारत आ चुके हैं, एक फाहियान आ चुका है, ठीक है ना, <clears throat> एक हैनसांग आ चुका है, ठीक है ना। उनकी भी रचना सीयू की रही है। तो उस समय की रचना में भी आपको क्या मिलती है, इतिहास की जानकारी, जिसमें मध्य प्रदेश की भी जानकारी मिलती है कि भाई कहा भी गया था कि विश्व की सर्वश्रेष्ठ जलवायु मध्य प्रदेश में स्थित है, जो मालवा के पठार में स्थित है। तो ये सभी जानकारी आपको कहाँ से मिली, तो वही जो चीनी वृत्तांत हैं चीनी यात्रियों को उनसे मिली। इसके अलावा भाई अरबी लोग भी आए थे, जो विदेशी यात्री थे उनमें एक अरबी भी थे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप इब्न बतूता को ले लो, तो जब वो भारत आया तो उसने भी अपने वृत्तांत में भारत की जानकारी दी, ठीक है ना। तो वहां से भी आपको क्या है, भारत की जो नीतियां थी, भारत के जो राजा महाराजा थे, यहाँ की जो जनता थी, यहाँ की संस्कृति थी, इन सब की जानकारी इनके वृत्तांतों में भी देखने को मिल जाती है। तो इनको आप क्या बोलेंगे भाई कि साहित्यिक स्रोत है, लेकिन कैसे हैं, विदेशी साहित्यिक स्रोत है ये, ठीक है ना। अब बात करते हैं देसी साहित्यिक स्रोत की बात करें तो देसी साहित्यिक स्रोत भी दो प्रकार के होते हैं, खासकर भारत में अगर हम बात करें तो एक होते हैं धार्मिक और एक होते हैं आपके कैसे गैर धार्मिक स्रोत। धार्मिक स्रोतों की बात करें भाई तो ऐसे <clears throat> जो धर्म को <coughs> केंद्र में रखकर तो बनाए गए हैं, लेकिन उन धार्मिक स्रोतों में या साहित्यों में भी सम, उस समय के संबंध में आपको ऐतिहासिक जानकारी मिल जाती हैं, वो धार्मिक स्रोत कहलाते हैं। गैर धार्मिक स्रोत क्या होंगे, तो जो सिंपली किसी व्यक्ति के द्वारा कोई किताब लिखी गई है, कोई वृत्तांत लिखा गया है, उसमें जो उसने जानकारी दे दी उसको क्या बोलते हैं, गैर धार्मिक स्रोत। जैसे उदाहरण के लिए अगर हम बात करें तो भाई चंद्रगुप्त मौर्य हो गया, अशोक हो गया, इनकी सबकी जानकारी आपको जो मिलती है कहाँ से मिलती है, तो एक तो मैंने आपको अभी बताया था इंडिका से मिलती है, और दूसरी जानकारी आपकी कहाँ से मिलती है, जो चाणक्य की अर्थशास्त्र है उससे भी आपको बहुत सारी जानकारी मिलती है। और जो चाणक्य की जो अर्थशास्त्र जो किताब है वो कैसा साहित्य है भाई, गैर धार्मिक, उसमें धर्म की बात नहीं की, उसने जो अपनी अर्थशास्त्र की जो किताब में बात की है तो किसकी बात की है कि भाई एक राजा को किस प्रकार रहना चाहिए, किसी भी साम्राज्य में राजनीतिक जो नियमावली होती है कैसी होनी चाहिए, किसी भी राजा को कर किस प्रकार से वसूलना चाहिए, किस प्रकार से खर्च करना चाहिए, ठीक है ना। इसके अलावा बात करें तो <clears throat> भाई जो न्याय व्यवस्था जो होती है वो कैसी होनी चाहिए, इन सभी चीजों की जानकारी किसने लिखी, चाणक्य ने लिखी अपनी अर्थशास्त्र की किताब में, ठीक है। अब बात करते हैं धार्मिक स्रोतों की बात करें या धार्मिक साहित्य स्रोतों की बात करें तो ये तीन प्रकार से बांटे गए हैं, एक ब्राह्मण साहित्य, बौद्ध साहित्य और जैन साहित्यों में, ठीक है ना। ब्राह्मण साहित्य की बात करें या फिर धार्मिक साहित्य के अंतर्गत जो हिंदू धर्म से संबंधित साहित्यों की अगर हम बात करें, ठीक है ना, तो उसके अंतर्गत क्या किया जाते हैं <clears throat> उस समय के जो आर्य थे उनके संबंध में, तो भाई इसके अंतर्गत देखोगे आप ब्राह्मण ग्रंथ के अंतर्गत आप अगर जाते हो तो इसके अंतर्गत आपको क्या क्या मिल जाएंगे, बहुत सारे धार्मिक ग्रंथ आपको देखने को मिल जाएंगे, जिनमें कि अगर हम बात करें तो भाई आपके जो है वेद हैं, फिर उसके बाद जो आपके पुराण आते हैं, ठीक है ना, ब्राह्मण ग्रंथ आते हैं, तो ये सभी चीजों में भी धार्मिक रचनाओं के साथ साथ में उस समय की ऐतिहासिक रचनाएं भी आपको देखने को मिल जाएंगी। रामायण हो गया, महाभारत हो गया, इन सब में उस समय के इतिहास की भी जानकारी <coughs> देखने को मिल जाती है। <coughs> फिर आते हैं दूसरे महत्वपूर्ण बौद्ध साहित्य। बौद्ध साहित्य के जब आप अध्ययन करोगे तो बौद्ध साहित्य में उस समय का जो इतिहास है उसकी आपको बहुत सारी जानकारी मिलेगी, ठीक है ना। इनके अंतर्गत बौद्ध साहित्यों के अंतर्गत क्या क्या आते हैं, जैसे जातक कथाएं आती हैं, ठीक है। ये प्रश्न पूछे जाते हैं भाई कि जातक कथाओं का संबंध निम्न में से किससे है, तो याद रखना कि बौद्ध से है, ठीक है ना। याद रखोगे किससे है, ये बौद्ध धर्म से संबंधित हैं, जिसमें कि जो भगवान बुद्ध हैं उनके पुनर्जन्म की कथाएं हैं। लगभग पांच सौ सैंतालीस कथाएं आपको देखने को मिलेंगी। जो जातक की <clears throat> कथाएं हैं कितनी हैं, पांच सौ सैंतालीस कथाएं हैं, और ये सभी किससे संबंधित हैं, तो जो बुद्ध भगवान थे, भगवान बुद्ध थे, उनके पुनर्जन्म से संबंधित कहानी इसमें आपको देखने को मिलेगी और इसमें इतिहास भी मिल जाएगा। इसके अलावा आते हैं पिटक, ठीक है ना, जिसके अंतर्गत त्रिपिटक सुना होगा कभी, त्रिपिटक सुने होंगे। ये MPPSC के द्वारा ही प्री में पूछा जा चुका है कि त्रिपिटक का संबंध किस धर्म से है या किससे है, बौद्ध, जैन। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, वो जैन लगा देते हैं, लेकिन याद रखना कि जो त्रिपिटक हैं, ठीक है ना, पिटक का संबंध किससे है, बौद्ध साहित्य से है। इसके अलावा महावंश और दीपवंश जो कि कहां पर, श्रीलंका में मिले, श्रीलंका की रचनाएं हैं, लेकिन उसमें भी पूरे भारत की जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी। उसके अलावा मिलिंद हो जो मिलेगी, ठीक है। तो ये सभी किताबें हैं जो बौद्ध साहित्य हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे हैं। इन सभी बौद्ध साहित्यों में आपको क्या मिलेगी जानकारी, बौद्ध के साथ साथ में आपको जो है भारत का जो इतिहास रहा उस समय की, उसकी जानकारी भी आपको देखने को मिलेगी। फिर बात करते हैं जैन साहित्य, ये भी महत्वपूर्ण है भाई, पूछा जा चुका है। इनको क्या बोलते हैं, आगम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आगम। प्रश्न पूछा जा सकता है कि भाई आगम का संबंध किससे है, ठीक है ना, या किस धर्म से है, तो आपको पता होना चाहिए कि जो आगम का संबंध किससे है, जैन साहित्य साहित्य है, यानी कि जैनों से इनका संबंध है। इसके अंतर्गत देखोगे तो आपको बारह अंग मिलेंगे जो कि धार्मिक होते हैं, धार्मिक रचनाएं हैं, ठीक है। बारह उपांग मिलेंगे, दस प्रकीर्ण हैं, छह क्या है, छंद सूत्र हैं, चार मूल सूत्र हैं, ठीक है, फिर अनुपयोग सूत्र हैं, नंदी सूत्र हैं, ये सभी क्या है, जैन साहित्यों के अंतर्गत जो है देखे जाते हैं। तो ये आपके क्या हैं भाई, तो ये है इतिहास जानने के स्रोत हैं, जो कि दो प्रकार से हमने देखे, एक पुरातात्विक हो गए और एक साहित्यिक हो गए, ठीक है।
जब तक लिपि नहीं बनी बनी थी तब तक के इतिहास के लिए तो पूरी तरह से हम किस पर निर्भर हैं, पुरातात्विक स्रोतों पर निर्भर हैं। लेकिन जब लिपि बनी, पढ़ी जाने लगी और हम भी उसको पढ़ पा रहे हैं, तब से लेकर हम पुरातात्विक स्रोतों पर तो निर्भर हैं और इसके साथ साथ में साहित्यिक स्रोतों पर भी निर्भर हो गए हैं। और साहित्यिक स्रोतों में देसी और विदेशी हैं, ठीक है। विदेशी यूनानी, चीनी, अरबी ये हो गए। देसी की बात करें तो धार्मिक और गैर धार्मिक हैं। धार्मिक में भाई आप देखोगे तो ब्राह्मण साहित्य, बौद्ध और जैन साहित्य, और गैर धार्मिक में आप चाणक्य के अर्थशास्त्र देख सकते हो। तो इस प्रकार से आप क्या है, तो इतिहास जानने के कितने तो यही सोर्स होते हैं जिनसे आप पूरे इतिहास की जानकारी बटोरते हो। या जितना भी इतिहास आप पढ़ रहे हो वो पूरा का पूरा इतिहास आपको इन्हीं स्रोतों के द्वारा देखा जाने लगा, यानी कि इन्हीं स्रोतों के आधार पर वो इतिहास तैयार किया गया है जो जिसका आप अध्ययन करते हो, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं सबसे पहले भाई पुरातात्विक स्रोतों की बात करेंगे। तो पुरातात्विक स्रोतों में सबसे पहले आपको कौन सा आ रहा है, मृदभांडों की बात करेंगे। तो मृदभांड, इनसे भी महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं। मृदभांड का मतलब क्या होता है, उस समय इस्तेमाल करने वाले जो मिट्टी के बर्तन होते थे उनकी हम बात करेंगे, ठीक है ना। यहाँ से क्या क्या प्रश्न पूछे जाते हैं मैं बता दूं, ये याद रखना केवल mp के संबंध में नहीं है, भारतीय इतिहास भी जब पढ़ोगे, भारतीय प्राचीन इतिहास, उसमें ये पॉइंट आएंगे और जहां से प्रश्न पूछे जाते रहते हैं, ठीक है। पूछ लेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग भाई कैसे मृदभांडों का इस्तेमाल करते थे, तो याद रखना लाल मृदभांडों का उपयोग किया जाता था सिंधु घाटी सभ्यता में। समझ में आ गया कि लाल मृदभांडों का सबसे ज्यादा उपयोग आपको सिंधु घाटी सभ्यता में देखने को मिलता था। यह प्रश्न आपसे सीधा सीधा पूछा जा सकता है। इसके अलावा अगर बात करें काले एवं लाल जो मृदभांड हैं विशेष प्रकार के, ये 2400 से लेके 100 एडी तक उपयोग में लाए जाते थे, ठीक है ना। ये भैया बीसी और एडी क्या है, अभी दो मिनट बाद अपन इनको समझ लेते हैं, बहुत सिंपल सी चीज है। तो 2400 बीसी से लेके 100 एडी तक ये उपयोग में लाए जाते थे, ठीक है ना। जिनके साक्ष्य आपको कहां पर मिले हैं, तो भाई महेश्वर, नागदा, नावदा टोली और गुजरात का जो लोथल है वहां पर, रंगपुर और बिहार का जो सोनपुर क्षेत्र है, जो नदी घाटी क्षेत्र है, उन क्षेत्रों में आपको इस प्रकार के मृदभांड देखने को मिल जाएंगे। हालांकि ये सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित मृदभांड है, ठीक है ना। काले एवं लाल प्रकार के मृदभांड होते थे, काले और लाल मिक्स मृदभांड थे ये, ठीक है। 2400 से लेके 100 एडी तक इन्होंने कहा। इसका मतलब क्या है मैं आप लोगों को बता दूं भाई, पहले तो बीसी और एडी समझ लो। इसका बीसी का मतलब होता है ईसा पूर्व, समझ में आ गया, और एडी का मतलब होता है ईसवी। अब क्या है, सिंपल सी बात बता दूं मैं कि एक होता है जीरो का समय मान लिया, यानी कि ईसा पूर्व का मतलब होता है ईसा मसीह के जन्म से पहले, बिफोर क्राइस्ट, ठीक है ना, यानी कि जो ईसा मसीह के जन्म के पहले का समय <coughs> और उसके बाद उनकी भाई उनके जो समय आया था, यानी कि उनकी जो मृत्यु हुई उसके बाद का समय। बहुत ज्यादा डिटेल में घुसने की जरूरत नहीं है, अपन ऑप्शनल वाले नहीं है, ठीक है। तो सीधी सी अगर हम बात करें, अभी अगर चल रहा है 2022, ठीक है ना। तो ये है एडी का समय, और ये एडी का समय क्या होता है, तो इसमें समय प्लस होता जाता है, ठीक है ना। इसके बाद अगर सीधी सी बात करें तो भाई अभी 2022 चल रहा है, सिंपल फंडे में समझ लो। अब यहां से जैसे जैसे पढ़ोगे 2023, 24, 25 ऐसा आता जाएगा। लेकिन ईसा मसीह के जन्म के पहले का जो समय था, अब उसका अध्ययन करना है, आपको नहीं पता इतिहास में आपको कहां तक अध्ययन मिलेगा। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो सिंधु घाटी सभ्यता मिली तो लोगों ने बोला भैया 3000 साल पुरानी है, यानी कि क्राइसिस के जन्म के 3000 साल पहले थी, तो हमने भैया 3000 देख लिया। क्या उसके पहले इतिहास नहीं था? था। मिलते जाएंगे साक्ष्य, अभी जो साक्ष्य मिले हैं उनसे और लेटेस्ट मिलेंगे, नए नए साक्ष्य आपको मिलेंगे, तो समय बढ़ता जाएगा। तो इसलिए इसका सिंपल फंडा रखा कि जो क्राइस्ट की अगर बात करें जन्म और मृत्यु की, तो उसके बाद का समय तो प्लस में जा रहा है, उसके पहले समय कितना था नहीं पता। तो इसके लिए सिंपल फंडा है कि यहां माइनस में रख दिया 1 2 3 4 5 इस प्रकार से। अब मान लो कि हमने बोला कि भैया सिंधु घाटी सभ्यता थी, तो मान लो 2500 से लेके 1700 तक माना, तो भाई 1700 बीसी लगा दिया इसमें, ठीक है ना। अब ये 1700 से कम होता जाएगा, धीरे धीरे समय जो है कम होता जाएगा, जीरो होगा और जीरो से आगे फिर बढ़ता जाएगा। तो जहां बीसी या ईसा पूर्व लगा है तो याद रखना कि बड़ा पहले था, छोटा बाद में होगा, ठीक है ना। बस इतने से आप लोग याद रख लेना, ठीक है। चलिए, और कोई भी टॉपिक में अगर आपको गड़बड़ लगे, कोई नया टॉपिक आपको ऐसा लगे कि भाई समझना है, तो आपके पास कमेंट सेक्शन होता है, उस कमेंट्स में जाकर बिल्कुल अच्छे से अपनी बात रख दें कि भाई हमें सर ये वाला टॉपिक समझना है। जैसे उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूं कि जैसे अभी मेरा एक लाइव क्लास चली थी, ठीक है ना, 11-12 घंटे की जो क्लास थी, उसमें एक बच्चे ने कमेंट किया हुआ है कि सर बुक्स के बारे में आप बता दें। तो ठीक है भाई, कल की क्लास में आपको बुक्स के बारे में बताएंगे, एक स्पेशली लेक्चर आपको बना के यूट्यूब पर डाल देंगे, जिसमें बताने वाले हैं कि MPPSC pre plus mains में कौन कौन सी बुकों का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, स्टैंडर्ड कौन कौन सी बुक्स हैं जिनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिनको अध्ययन कर सकते हैं, ठीक है ना। और साथ में और अच्छी प्रिपरेशन कैसे करें, ये सभी चीज को लेके कल भी एक जो है यूट्यूब पर वीडियो आ जाएगी, तो आपके जो है डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो इसी प्रकार अगर आपको कहीं लगता है कि कोई टॉपिक है जो समझ में नहीं आया, या कोई टॉपिक है जो स्पेशली आपको समझना ही है, इतिहास से संबंध रखता हो, किसी भी विषय से संबंध रखता हो, तो आप अपने कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताएं। हमारी टीम कमेंट्स देखती रहती है, और जब भी कोई लगता है कि एक बेसिक कोई टॉपिक है भाई जिसको बच्चों को वाकई में समझाना चाहिए, तो उस पर आपके पास वीडियो नेक्स्ट टाइम तुरंत जरूर आएगी, ठीक है ना। तो याद रखना। तो एडी और बीसी का समझ में आ गया कि ईसा पूर्व में मैंने बोला है ना कि भाई घटनाएं जो है कैसी जाएंगी, 1 2 3 4 5 6 पीछे की तरफ जाएंगी, और एडी यानी कि ईस्वी में कैसे जाएंगी, आगे की तरफ जाएंगी, ठीक है ना। तो बस इतने से आप लोग याद रख लेना। चलिए अगला, अगले आते हैं भाई चित्रित एवं धूसर मृदभांड। ये एक बार पूछा जा चुका है, ठीक है ना, ये यूपी पीसीएस में पूछा था कि चित्रित एवं धूसर जो मृदभांड हैं वो किन लोगों के द्वारा इस्तेमाल किए जाते थे। तो याद रखना ये वैदिक आर्यों के द्वारा इस्तेमाल किए जाते थे, ठीक है ना। चलिए, और ये बनते कैसे थे? तो जो चके पर, यानी कि अभी आप लोगों ने कुम्हारों के यहाँ पर मटके बनते हुए देखे होंगे, एक चका घूमता रहता है, मिट्टी में हाथ लगाकर उसको जैसे चाहे वैसे डिजाइन दे देते हैं, उसी चके पर यानी कि उसी प्रकार बनते थे ये वाले, कौन से? चित्र और <coughs> धूसर मृदभांड। याद रखना वैदिक आर्यों के द्वारा इनका इस्तेमाल किया जाता था। अगले हैं गेरू मृदभांड, ये भैया गंगा क्षेत्र के आसपास बहुत ज्यादा मिले हैं, ठीक है ना, लगभग 1200 ईस्वी की अगर हम बात करें उस समय पर ये चलते थे, ठीक है ना, 1200 बीसी के समय पर ये चलते थे, ठीक है। अब बात करते हैं भाई हड़प्पा सभ्यता वगैरह की, तो देखो जब इतिहास पढ़ेंगे तो पूरा डिटेल में समझ में आ जाएगा वो, लेकिन सिंपल सी बात बता दूं कि हड़प्पा सभ्यता के समय को लेकर बहुत ज्यादा विवाद चलता है। कुछ लोग मानते हैं कि भाई 3000 बीसी से लेके ये जो सभ्यता थी ये लगभग 1800 बीसी तक रही है, ठीक है ना। लेकिन अगर हम बात करें जो कार्बन डेटिंग की, अगर हम बात करें जो कार्बन डेटिंग रिजल्ट बताता है वो क्या बोलता है भाई, तो याद रखना कि 2350 बीसी से 1750 बीसी का जो समय है ये था हड़प्पा सभ्यता का ओरिजिनल समय, इसको याद रखोगे, ठीक है। इसको सभी लोग मानते हैं क्योंकि कार्बन डेटिंग के आधार पर बताया गया है। इसके अलावा भाई अलग-अलग <coughs> लोगों ने जो है इसका समय अलग-अलग बताया है, ठीक है ना। चलिए अगले जो मृदभांड वो कैसे भैया, तो ये हैं दांतेदार पहिए से चित्रित मृदभांड, यानी कि इनमें आपने देखा होगा कि कुछ मृदभांड जो है मिले हैं, इसमें कि बीच में आपको इस प्रकार के डिजाइन देखने को मिल जाएगा, इस प्रकार से चित्र जो है देखने को मिल जाएंगे ये गोल सर्कल में, ठीक है ना। तो ये कहां से प्राप्त हुए, तो ये बंगाल और दक्षिण भारत से प्राप्त हुए हैं, ठीक है ना। और ये इस प्रकार के मृदभांड कब, तो ये लगभग 200 एडी में इस्तेमाल किए जाते थे, यानी कि 200 ईस्वी में जो है इस्तेमाल किए जाते थे ये वाले मृदभांड। याद रखोगे, प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है ना। मृदभांड से भी प्रश्न आपसे वो कर सकता है, ठीक। उसके बाद अगला आता है आपका कौन सा, शिलालेख। तो इतिहास जानने के जो दूसरा जो स्रोत है आपका वो क्या है, शिलालेख है। शिलालेखों से बहुत सारा इतिहास जाना गया है, ठीक है ना। उदाहरण के तौर पे कि भाई अशोक का नाम देवनाम प्रिय था, कहां से पता चला, तो उसके शिलालेख से ये बात पता चली। अशोक के किचन में क्या बनता था, अशोक कैसी नीतियां लागू करता था, ये सारा का सारा इतिहास आपको कहां से पता चला है, उसके शिलालेखों से पता चला है, ठीक है ना। तो शिलालेख भी महत्वपूर्ण आपके जो साक्ष्य हैं, इतिहास जानने के स्रोत हैं, ठीक है। अब अगर बात करूं जो अभिलेखों की बात करें तो अभिलेखों के जो अध्ययन होता है, सबसे पहले तो ये याद रखना कि वनडे में एक बार पूछा जा चुका है, आपके व्यापम ने पूछा था कि जो अभिलेखों का अध्ययन किया जाता है उसको क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं एपिग्राफी। क्या बोलेंगे? एपिग्राफी बोलते हैं, जिसको पुरालेख शास्त्र भी कहा जाता है। तो उन्होंने इंग्लिश में इसके आंसर दिए थे, तो इसको क्या बोलेंगे? एपिग्राफी के नाम से जाना जाता है। तो अभिलेखों का जो व्यक्ति अध्ययन करता है उसको एपिग्राफी बोलते हैं, ठीक है ना। अब अभिलेखों की बात करूं भाई, तो जो अभिलेख होते हैं कितने प्रकार के होते हैं, यहां से भी आपको पता होना चाहिए कि अभिलेख कितने प्रकार के होते हैं। तो याद रखना अभिलेख होते हैं शिलालेख के रूप में आपको मिल सकते हैं। शिलालेख मतलब जो बड़ी बड़ी शिलाएं होती थी पत्थरों की, उन पर कुरेद कुरेद कर जो चीजें लिख दी गई उनको क्या बोलेंगे? आपके शिलालेख बोलेंगे। दूसरे होते हैं स्तंभ लेख, ठीक है ना। स्तंभ लेख क्या होते हैं भाई? बड़े बड़े स्तंभ बनाए जाते हैं, खंभे बनाए जाते हैं और उन खंभों पर कुछ जानकारी लिख दी जाती है, इसको बोलते हैं स्तंभ लेख। जैसे कि मान लो आप जाओगे विदिशा के पास, जब आप जाते हो तो वहां पर गरुड़ स्तंभ आपको देखने को मिलेगा हेलियोडोरस का, <coughs> ठीक है ना। तो हेलियोडोरस का जो गरुड़ स्तंभ आपको मिलेगा उसमें उस समय की आपको जानकारी देखने को मिल जाएगी, जिसको खाम बाबा भी बोलते हैं। फिर आपके आते हैं गुहा लेख। गुहा लेख का मतलब होता है जो गुफाओं के अंदर जो लेख लिख दिए गए हैं उनको आप क्या बोलोगे? गुहा लेख बोलोगे। फिर आते हैं ताम्र लेख, जो ताम्र पात्र जो होते थे उन पर जो चीजें लिख कर किसी को दे दी जाती थी या रख दी जाती थी उनको ताम्र लेख बोलते थे। एक होता है आपका मुद्रा लेख, ये भी अभिलेख का ही उदाहरण है। मुद्रा लेख मतलब मुद्राओं में जो चीजें उकेरी जाती हैं, इसमें इतिहास में बहुत मदद मिलती है कि भाई कोई अगर मुद्रा आपको मिली और आपने बोला कि ये कितनी पुरानी है, तो हमने बोला भाई ये 800 साल पुरानी है और उसमें ये ये जानकारी लिखी हुई, तो उससे अंदाजा लग जाता था कि उस समय के व्यक्ति किस प्रकार से काम करते थे, ठीक है ना। तो मुद्राओं पर भी लेख उत्कीर्ण किए जाते थे और याद रखोगे, ठीक है ना। तो ये इतने उदाहरण हैं आपके किस चीज के? अभिलेखों के। अब अभिलेखों से क्या क्या प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, इनको मैंने एक एक लाइन बताया कि भाई सब भारत में सबसे प्राचीन अभिलेख कहां से मिले हैं, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। भारत में क्या पूछा है कि भैया भारत के अंदर सबसे पुराने अभिलेख कहां से मिले, सबसे प्राचीन अभिलेख कहां से मिलेंगे, तो याद रखोगे हड़प्पा सभ्यता से, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता से आपको क्या मिले हैं, तो एक पटल मिला है जिस पर कुछ लिखा हुआ है, क्या लिखा है हमें नहीं पता, हम पढ़ नहीं पाए उसको, ठीक है। इसके अलावा आपको जो है जो सिक्के मिले हैं, ठीक है, पात्र मिले हैं, उनमें भी कुछ कुछ लिखा है, लेकिन क्या लिखा है ये हम पढ़ नहीं पाए हैं, लेकिन है तो वो अभिलेख ही। तो याद रखो कि भारत के सबसे प्राचीन अभिलेख कौन से हैं, जो हड़प्पा सभ्यता से मिले हैं वो सबसे प्राचीन, ठीक है। लेकिन <coughs> भारत से संबंधित या भारतीय आर्यों से संबंधित, इस प्रकार पूछ सकता है आपसे कि भारतीय आर्यों से या आर्यों से संबंधित सबसे प्राचीन अभिलेख कौन से हैं, किससे संबंधित पूछ रहा है, आर्यों से संबंधित पूछ रहा है, ठीक है। तो आर्यों से संबंधित जो सबसे प्राचीन अभिलेख जो अभी तक हमें मिला है उसको क्या बोलते हैं, बोगजकोई अभिलेख। बहुत महत्वपूर्ण है, याद बिल्कुल रख ही लेना। बोगजकोई अभिलेख पूछ सकता है, सबसे प्राचीन अभिलेख है जो कि आर्यों से संबंध रखता है। कैसे पता आर्यों से संबंध, अच्छा ये मिला कहाँ है और कितना पुराना, तो ये चौदह सौ बीसी साल पुराना है। चौदह सौ बीसी का मतलब कितना हो गया, तो दो हज़ार बाईस साल तो ये हो गए और चौदह सौ और हो गए, तो अब जोड़ लो कितने हो रहे हैं, इतने साल पुराना अभिलेख है ये।
ठीक है ना। सोचो 3422 साल पुराना अभिलेख है बोगजकोई अभिलेख। कितना? 3422 साल पुराना, 3000 साल से भी पुराना, ठीक है ना, ये बोगजकोई अभिलेख। और ये मिला कहां से है? <clears throat> तो याद रखोगे ये ईरान से मिला है। तभी मैंने बोला कि भारत के सबसे प्राचीन हमने बोल दिया हड़प्पा से संबंधित हैं, लेकिन भारत से संबंध रखता है क्योंकि आर्यों से संबंध रखता है, जो कि कहाँ ईरान से मिला हुआ अभिलेख है और इसका नाम है बोगजकोई अभिलेख, जो चौदह सौ बीसी पुराना है। <clears throat> कैसे पता? क्योंकि जब इस अभिलेख को पढ़ा गया तो इसमें पता चला कि दो राजाओं की संधि से संबंधित अभिलेख है, यानी कि दो राजाओं के बीच में इसमें क्या संधि हुई है, और वो संधि उन्होंने की है देवताओं की कसम खा के, ठीक है ना, किसी को साक्षी मानकर कसम खाकर ही होता है। तो उसमें चार देवताओं का उल्लेख मिलता है, जिसमें इंद्र, वरुण, मित्र और आपके कौन से हैं <clears throat> जो मत्स्य करके जो देवता हैं आपके उन, ठीक है ना, चार देवताओं के संबंध इसमें आपको देखने को मिलेगा, उनका नाम मिलेंगे, इसलिए कहा गया कि ये किससे संबंधित है, तो ये भैया आर्यों से संबंधित है। और इसी आधार पर तर्क भी लगाया जाता है कि आर्यों का आगमन कहाँ से हुआ है, तो लोग बोलते हैं कि ईरान तरफ से हुआ है या मध्य एशिया से इनका जो है आगमन हुआ, ऐसा माना जाता है, ठीक है। चलिए <coughs> अब प्रश्न आपसे पूछे <coughs> कि भारत में अभिलेखों की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी, तो ये भी आप याद रखोगे कि भाई जब ये प्राचीन हड़प्पा वगैरह का तो हो गया, लेकिन अगर हम बात करें कि दोबारा से जो अभिलेखों की शुरुआत की गई, जिनको पढ़ के हमें बहुत कुछ जानकारी मिली, तो याद रखना कि सम्राट अशोक के समय पर अभिलेखों का प्रारंभ किया गया था। किसके समय पर? सम्राट अशोक के समय पर। सम्राट अशोक ने ही अभिलेखों का प्रारंभ किया है भारतीय इतिहास में अगर आप देखोगे तो, ठीक है ना। और ये क्यों लिखते थे अभिलेख? तो ये अभिलेखों के माध्यम से अपनी जनता को जो मैसेज देना चाहते थे वो मैसेज दे देते थे, ठीक है ना, कि भाई चौराहे पे नुक्कड़ पे अभिलेख में जो जानकारी देनी वो लिख के रख दी, ताकि कि कोई व्यक्ति निकलेगा तो पढ़कर वो समझ जाए कि राजा का क्या निर्णय हुआ है, ठीक है। तो जानकारी देने के लिए था, कम्युनिकेशन के लिए था। सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को किसने पढ़ा, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है, आपसे कहीं भी पूछ सकता है वो कि भैया जो अशोक के जो अभिलेख हैं इनका अगर बात करें तो किसके द्वारा खोजा गया है, तो याद रखना टी पैंथर के द्वारा तो उनको खोजा गया, यानी कि सबसे पहले खोज किसने की, तो टी पैंथर ने इसका अभिलेखों की खोज की। और किसके द्वारा पढ़ा गया है, तो याद रखोगे कि जेम्स प्रिंसेप या कई जगह पर जेम्स प्रिंसे करके जो आपको नाम मिलेगा, इस व्यक्ति के द्वारा इनको सबसे पहले पढ़ा गया। और कब पढ़ा गया, अठारह सौ सैंतीस में जो है इस अभिलेखों को पढ़ा गया है, ये भी आप लोग याद रखोगे, ठीक है ना। चलिए इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट मैं अभिलेख के संबंध में और बता देता हूं भाई, जो कि आपसे प्रश्न पूछे ही जाते रहते हैं कि जैसे भाई अशोक का जो मेरठ और टोपरा का जो स्तंभ लेख था, स्तंभ लेख मतलब जो खंबे पर बने हुए जो लेख थे, ठीक है ना, कौन कौन से, मेरठ और जो टोपरा का जो स्तंभ लेख है, प्रश्न पूछा जाता है कि इनको किसके द्वारा उठाया गया या फिरोज शाह के द्वारा उठाया गया तो कहां पर रखवाया गया, ये प्रश्न पूछा जाता है। तो आप याद रखोगे कि जो सम्राट अशोक के समय के <coughs> मेरठ और जो टोपरा के जो स्तंभ लेख थे उन्हें किसने, तो फिरोज शाह जो तुगलक था उसके द्वारा क्या हुआ भैया, उठवाया और दिल्ली लाया गया। और वहीं क्या हुआ, तो अकबर ने क्या किया, कौशाम्बी जो अभिलेख है उसको उठाकर इलाहाबाद के किले में रखवा दिया। तो दो लोग हैं जिन्होंने अशोक के अभिलेखों को उठाया है, ठीक है ना। तो किस किस ने, तो भाई याद रखोगे मेरठ और जो टोपरा के जो दो स्तंभ लेख थे वो फिरोज शाह तुगलक ने उठवाया और कहां लेके चला गया, सीधा दिल्ली लेके चला गया। वहीं अगर हम बात करें जो कौशाम्बी का जो अभिलेख था उसको अकबर ने उठाया और सीधा कहां लेकर गया, इलाहाबाद के किले में ले जाके रख दिया है। यह भी प्रश्न है आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए इसके अलावा बात करें कुछ महत्वपूर्ण अभिलेखों की बात करेंगे जो खासकर मध्य प्रदेश के संबंध में है। तो सबसे पहले याद रखोगे एरण, याद रखना इनको डिटेल करने वाले हैं, ठीक है ना। जब समय आएगा तो इनको पूरी तरह डिटेल में करेंगे, अभी तो केवल एक वन लाइन फैक्ट के हिसाब से मैं बता देता हूं। ये कि एरण अभिलेख किसका संबंध है भाई, तो भानुगुप्त से संबंधित अभिलेख है, भानुगुप्त ने इसको बनवाया था, ठीक है ना। और ये कहां पर है, सागर में है, ठीक है ना। और इसमें जानकारी क्या मिलती, तो सती प्रथा की जानकारी मिलती। महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि वो पूछ लेगा कि निम्न में से सती प्रथा की जानकारी किस अभिलेख में मिलती है, तो आपको पता होना चाहिए कि सती प्रथा की जानकारी कहां मिलती है, एरण के अभिलेख में मिलती है, जो कहां पर है, सागर में स्थित है, ठीक। दूसरा है संघ भेद अभिलेख। संघ भेद अभिलेख किससे संबंधित है, वही मौर्यकालीन है और कहां पर है, तो ये भैया सांची में स्थित है। और सांची के जिला कौन सा है, तो आप सभी लोग जानते हैं कि रायसेन जिले में है। तो जब सांची में आप जाओगे तो जो फ्रंट गेट से अंदर होगे और जब आप पहाड़ी ऊपर चढ़ोगे तो सबसे पहले जो मंदिर के पास आपको अभिलेख मिलेगा उसको क्या बोला है, संग संघ भेद अभिलेख कहा गया है, जो मौर्यकालीन है और जो सांची में स्थित है। अगला है भाई नासिक शिलालेख। ये शिलालेख किसका है, तो गौतमीपुत्र जो सतकर्णी था उसके संबंध में है, ठीक है। अगला है ग्वालियर अभिलेख। तो ग्वालियर अभिलेख किसके द्वारा लिखा गया, तो ये कंफ्यूज करने के लिए आपसे पूछ सकता है, तो ये भोजराज जो प्रतिहार वंश के भोजराज थे उनके द्वारा बनाया गया था। अगला है मंदसौर अभिलेख, ठीक है ना, जो वत्स भट्टी जो रचनाकार थे वत्स भट्टी उनके द्वारा बनाया गया और ये कब का है, तो ये गुप्तकालीन अभिलेख है, कौन सा, मंदसौर का अभिलेख। अगला है देवपाड़ा अभिलेख जो कि विजयसेन से संबंधित है। अगला है भैया बटियागढ़ का अभिलेख, तो ये कहाँ पर है, दमोह में है और ये तुगलक वंश की जानकारी इसी से मिलती है आपको, ठीक है ना, कि दमोह में जो स्थित है उससे जानकारी मिलती है तुगलक वंश की। चलिए अगले आपके पुरातात्विक स्रोतों में कौन से आते हैं भैया, सिक्के, कॉइन्स, ठीक है ना। तो सिक्कों की अगर बात करें तो सिक्के का जो अध्ययन होता है उसको क्या बोलते हैं, न्यूमिस्मेटिक बोलते हैं। न्यूमिस्मेटिक यानी कि मुद्रा शास्त्र कहते हैं, ये भी याद रखना, ठीक है। भारत के प्राचीनतम सिक्कों की अगर हम बात करें, याद रखना प्रश्न पूछा जा चुका है MPPSC में कि भारत के सबसे प्राचीनतम सिक्के कौन से हैं जो मिले हैं, तो आहत सिक्के बोले थे या इनको पंचमार्क सिक्के भी कहा जाता है। क्या बोलते हैं, आहत सिक्के या पंचमार्क सिक्के बोले जाते हैं। और जो कितने पुराने हैं, तो लगभग 500 बीसी पुराने हैं। 500 बीसी का मतलब आप समझ रहे हैं, यानी कि ईसा पूर्व की बात कर रहे हैं, 500 साल ईसा पूर्व यानी कि लगभग 2500 साल पुराने हैं। और ये किसके थे, चांदी के बने होते थे, ठीक है ना। <coughs> कैसे थे तो देख लो आप, ये इस प्रकार है, इसी को क्या बोलते हैं, पंचमार्क सिक्के बोलते हैं या आहत के सिक्के कहा जाता है।
सर्वप्रथम सिक्कों पर, हाँ अब सिक्कों से भैया महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं। कैसे पूछेगा प्रश्न, तो आपको बताना होगा कि जैसे सबसे पहले सिक्के कौन ने चलवाए, चांदी के सिक्के पहले कौन ने चलवाए, सबसे पहले सोने के सिक्के कौन ने चलवाए, सबसे ज्यादा सिक्के कौन ने चलवाए, किसके राज के आपको सबसे ज्यादा सिक्के मिले, सबसे शुद्ध सोने के सिक्के किसने चलवाए, सोने के सर्वाधिक सिक्के किसने चलवाए। ये बहुत कंफ्यूज करने वाले प्रश्न होते हैं जो आपसे पूछे जाते हैं, इसलिए यहीं पर इनको समझ लो कि सबसे पहले सिक्कों पर लेख उत्तीर्ण किसने करवाया, तो यवनों ने करवाया। लेख का मतलब पहले सिंपल सिक्के चलते थे, उन पर लिखना किसने चालू किया, तो यवन जब लोग भारत आए थे तो उन्होंने कैसे सिक्के चलाए थे, उत्तीर्ण लिखे हुए सिक्के चलाए। तो यवनों ने सबसे पहले क्या है, लेख <coughs> उत्तीर्ण कराए थे, ठीक है ना। आजकल जो सिक्का मिलता है उस पर बहुत कुछ लिखा रहता है, भारत सरकार, उस पर सन लिखा रहेगा, ठीक है ना, मार्क बना रहेगा। तो ये सब चीजें कहाँ से सीखी हमने, तो याद रखना यवनों ने किया था। सबसे पहले स्वर्ण सिक्के जारी किसने किए थे, तो ये भी यवनों ने किए थे भैया। जब यवन लोग भारत आए थे तो इन्होंने ही भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए थे, ठीक है। सर्वाधिक सिक्के कब के मिलते हैं, सर्वाधिक सिक्कों की बात हो रही है, सोने चांदी की बात नहीं कर रही, सिंपल ही पूछ रहे कि सबसे ज्यादा सिक्के किस काल के हैं, तो जो मौर्योत्तर काल है उस समय के सबसे ज्यादा सिक्के हमें देखने को मिले हैं, ठीक है ना। और याद रखोगे कि भैया सबसे ज्यादा सोने के सिक्के किसने जारी किए, किसके, सोने के सिक्के सबसे ज्यादा किसने जारी किए, तो ये भी याद रखना कि जो गुप्त लोग थे, गुप्त राजाओं ने सबसे ज्यादा सोने के सिक्के जारी किए थे। और वहीं सबसे शुद्ध सोने के सिक्के किसने जारी किए, तो याद रखोगे कि कुषाण शासक जो थे उन कुषाण शासकों ने सबसे ज्यादा शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए थे, ठीक है। तो ये प्रश्न हैं जो पूछे जाते रहते हैं, आपको पता होने चाहिए। अगर आप भूल जाएं तो वीडियो को वापस जाकर देखें और नोट जरूर कर लें और याद कर लें। प्रश्न बहुत कंफ्यूज करने वाले हैं कि सबसे ज्यादा सोने के सिक्के, सबसे शुद्ध सोने के सिक्के, सबसे ज्यादा सिक्के किसके मिले, तो ये आपको याद होने चाहिए, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं भाई डिवाइडेशन की, कि भारतीय जो इतिहास है या जो इतिहास उसको कितने भागों में बांटा जाता है। ये बहुत कंफ्यूज करने वाली बात होती है कि आपने कहीं कहीं पर आप लोगों ने इस प्रकार देखा होगा कि प्रागैतिहासिक, आग ऐतिहासिक, ऐतिहासिक काल, कहीं कहीं पर आप देखते हैं कि भाई मध्यकाल होता है, प्राचीन काल होता है, आधुनिक काल होता है। तो इसको अपन समझ लेते हैं कि नॉर्मली इतिहास की अगर हम बात करें तो इतिहास को कितने भागों में बांटा जाता है, तो तीन भागों में बांटते हैं। एक आपका होता है प्रागैतिहासिक काल, एक आपका होता है आग ऐतिहासिक काल और एक आपका होता है ऐतिहासिक काल, ठीक है ना। तो ये इतिहास की बात कर रहे हैं, <coughs> भारतीय मध्य प्रदेश के इतिहास को बाद में बांटेंगे। तो सबसे पहले इतिहास की डिवाइडेशन तीन भागों में, सबसे पहला है प्रागैतिहासिक काल। क्या है प्रागैतिहासिक काल, क्या होता है प्रागैतिहासिक काल? तो सिंपल सा फंडा समझ लो भाई, मानवीय इतिहास पढ़ रहे हो इसलिए मानव से संबंधित है। तो <coughs> मानव से संबंधित वो इतिहास जो कि मानव की उत्पत्ति से प्रारंभ हुआ है, लेकिन इसमें लिपि का निर्माण नहीं हुआ था, ये वो इतिहास है। समझ में आया? इसका मतलब क्या है कि मानव जब उत्पत्तित हुआ, फिर धीरे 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 उसमें सुधार हुए, पाषाण, नवपाषाण, मध्य पाषाण, इस प्रकार से डेवलप हुआ, धीरे धीरे परिवार बनाया, सब कुछ किया, ठीक है ना, लेकिन लिपि के बारे में बिल्कुल नहीं जानता था। इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पुरा सॉरी प्रागैतिहासिक काल। लिपि नहीं थी, याद रखोगे, ठीक है ना, लिपि नहीं थी। बिना लिपि तक जो व्यक्ति था, यानी कि भाषा का इस्तेमाल नहीं करना जानता था, लिखना और पढ़ना नहीं जानता था, वो समय जो था वो क्या कहलाया, प्रागैतिहासिक काल, ठीक है। कब? तो 25 लाख वर्ष से लेकर 3000 ईसा पूर्व का जो समय था, कब से? 25 लाख साल पहले से लेके 3000 ईसा पूर्व तक का जो समय था। ईसा पूर्व ये 3000 क्यों जोड़ा, मैंने वही बताया ना, हड़प्पा से संबंध रखता है, ठीक है ना, क्योंकि हड़प्पा जो समय था, हड़प्पाई काल जो था, उसमें लिपि का उद्भव हो चुका था, हमने पढ़ी नहीं है, ठीक है ना, लेकिन लिपि बन चुकी थी। तो मानव जब से भारत में आया तब से लेके हड़प्पा सभ्यता तक का जो समय है, अब इसको अगर स्टैंडर्ड रूप में देखो तो 2350 ईसा पूर्व बोल सकते हो, लेकिन मोटे तौर पर हम बात करते हैं 3000 ईसा पूर्व तक, इसको बोलते हैं प्रागैतिहासिक काल। दूसरा आग ऐतिहासिक काल क्या होता है? तो भाई आग ऐतिहासिक काल इतिहास का वो समय होता है जिस समय पर लिपि का निर्माण हो गया था, लोग पढ़ना और लिखना जानते थे, लेकिन यानी कि जो लिपि थी वो बन गई थी, लेकिन पढ़ा नहीं जा चुका है, यानी कि हम उसको क्या नहीं कर पाए, उसको पढ़ नहीं पाए हैं, इसको हम क्या बोलेंगे, आग ऐतिहासिक काल, ठीक है। यानी कि ऐसा समय जब लिपि तो बन गई थी लेकिन उस लिपि को हम नहीं पढ़ पाए अभी तक, उसको ट्रांसलेट नहीं कर पाए, उसको बोलते हैं आग ऐतिहासिक काल। और तीसरा होता है ऐतिहासिक काल, और ऐतिहासिक काल का मतलब होगा कि भैया लिपि भी बन चुकी थी और उस लिपि को हम पढ़ भी पा रहे हैं, इसको बोलते हैं ऐतिहासिक काल। पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेके 1950 से वर्तमान समय तक आप इसमें ऐड कर सकते हो, ठीक है ना। ये जो ऋग्वैदिक काल समय था, ठीक है ना, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का समय, यहाँ पर क्या आपको रचनाएं देखने को मिलती हैं संस्कृत की, और संस्कृत हम पढ़ सकते हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, ऐतिहासिक काल का समय बोलते हैं। आगे ऐतिहासिक काल में क्या आता है, हड़प्पा सभ्यता आती है। हड़प्पा सभ्यता क्यों आती है? क्योंकि भाई इसकी भाषा को हम नहीं ट्रांसलेट कर पाए, नहीं पढ़ पाए हैं। और वहीं प्रागैतिहासिक काल में तो भाषा की कोई बात ही नहीं थी। इसको भी तीन भागों में बांटते हैं। एक होता है पुरापाषाण काल। पाषाण का मतलब क्या है, यहाँ पर सीधा सीधा पत्थर की बात कर रहे हैं, यानी कि वो काल जब केवल इंसान जो है पत्थरों का इस्तेमाल करता था, उसको बोलते हैं पुरापाषाण काल, ठीक है, जो 25 लाख से लेकर 10,000 बीसी तक का समय था, 10,000 ईसा पूर्व तक। फिर आया भाई मध्य पाषाण काल, 10,000 से लेकर 6,000 बीसी तक का जो समय था। मध्य पाषाण काल में क्या हो गया था, थोड़ा सा व्यक्ति डेवलप हो गया था और पत्थरों को थोड़ा तोड़ फोड़ के डिजाइन में बनाना सीख गया। पुरापाषाण काल में तो पत्थर उठाया, मार दिया, खेल खत्म किया ना। जो मध्य पाषाण काल आया उसमें क्या, पत्थरों को थोड़ा सा डिजाइन देने लगे थे, जिससे कि उनमें थोड़ी बहुत नुकीला हो जाए, वजन थोड़ा सा कम हो जाए, मारने की क्षमता बढ़ जाए। और उसके बाद आता है नवपाषाण काल।
नवपाषाण काल कब तक का है? तो वही 6000 से लेकर 3000 बीसी तक का जो समय था वो कैसा था? नवपाषाण काल का समय था। इतिहास में हम इनको पूरी डिटेल के साथ समझेंगे, ठीक है। वहीं भारतीय इतिहास के अगर डिवाइडेशन की हम दोस्तों बात करें तो भारतीय इतिहास भी तीन भागों में बांटा गया है। एक है आपका प्राचीन, एक है आपका मध्य इतिहास और तीसरा आपका आता है आधुनिक भारतीय इतिहास। प्राचीन इतिहास की बात करें तो ये आपका चलेगा प्रागैतिहासिक काल से लेकर हर्षवर्धन काल तक या फिर राजपूत काल तक आप इसको बोल सकते हो, क्योंकि ये घटनाओं पर आधारित डिवाइडेशन है। याद रखोगे कि भारतीय इतिहास को हमने कैसे बांटा है, घटनाओं के आधार पर बांटा है, ठीक है ना। ये कैसे बटा है पूरा इतिहास, जो मानव जो है, मानव की उत्पत्ति से लेकर जो विकास किया है उस विकास के क्रम के अनुसार इसको बांटा गया है। और वहीं भारत की अगर बात करें तो घटनाओं के आधार पर बांटा गया है। <coughs> प्रागैतिहासिक काल आ गया, ऐतिहासिक इसमें भी आएगा, ठीक है ना। लेकिन ये इतिहास ऐतिहासिक काल तक का समय इसमें जोड़ा गया है, क्योंकि इस समय तक आपको पता है कि भारत में विदेशी आक्रमण होना प्रारंभ हो गए थे, तब तक का समय। दूसरा आता है मध्य इतिहास भाई, भारतीय मध्यकालीन इतिहास, ये कब से है? तो ये राजपूत काल से लेकर, राजपूत काल से लेकर कब तक चलेगा? ये भाई सल्तनत काल तक चलेगा। सल्तनत काल के बाद इसमें मुगल काल ऐड हो जाएगा और ये 1707 तक का जो समय ये क्या कहलाता है? मध्य भारतीय इतिहास। कहीं कहीं पर अठारह सौ सत्तावन तक का समय इसमें ऐड कर दिया जाता है। कारण क्योंकि आखिरी आखिरी जो मुगल बादशाह थे वो अठारह सौ सत्तावन के बाद अंग्रेजों द्वारा हटाया गया। लेकिन यहाँ जो हम अध्ययन हम जो करने वाले हैं वो करेंगे राजपूत काल वाला, फिर उसके बाद आपका जो है सल्तनत काल आ जाता है, राजपूतों को हारने के बाद सल्तनत काल आ जाते हैं और यहाँ सुल्तान बैठेंगे और सुल्तानों के बाद 1526 में क्या होगा, मुगल साम्राज्य का विस्तार होगा, जो कि 1707 तक चलता है, क्योंकि 1707 में अंग्रेज भारत आ चुके थे और यहाँ स्टेबल हो चुके थे। फिर जब अंग्रेजों का समय आया तो वो कहलाया आधुनिक भारत का इतिहास, जो कि हम पढ़ते हैं जनरली 1950 तक के समय को, लेकिन अगर देखा जाए तो उसमें जो नई घटनाओं को अगर ऐड कर लो तो वर्तमान समय तक को इसमें आप जोड़ सकते हैं। तो ये है दोस्तों इतिहास का एक बेसिक फंडा जो हम पढ़ने वाले हैं। अब अगली क्लास हम जो स्टार्ट करेंगे वो होगा मध्य प्रदेश के इतिहास, जो कि प्राचीन काल से हम प्रारंभ करने वाले हैं, ठीक है ना। इसके अलावा <clears throat> अगर आपको कोई और डाउट पूछना हो तो आप बिल्कुल कमेंट करें, हम आपके लिए बिल्कुल नई वीडियो लेकर आएंगे। साथ में जो मध्य प्रदेश के जो छात्र छात्राएं हैं जो कि MPPSC या फॉरेस्ट की जो तैयारी कर रहे हैं, उनको मैं बता दूं कि Allexamplace का जो ऐप है उस पर आपको mp की पूरी क्लास आपको देखने को मिल जाएगी। साथ में mp forest service की संपूर्ण क्लास वहां पर आपको प्रोवाइड कराई जा रही है। इसके अलावा mppsc की सारी क्लासेस प्री प्लस मेंस की आपको प्रोवाइड कराई जा रही हैं, जो कि प्री का रिजल्ट आ गया है, मेंस की तैयारी में आप लग गए हैं, तो मेंस संबंधित अगर आपको समस्याएं हैं तो आप बिल्कुल हमारा ऐप ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।